Hi guys, welcome you all once again. So आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा प्रोटीयस के लिए Arduino की लाइब्रेरी आप कहां से डाउनलोड करें और कैसे इस लाइब्रेरी को हम लोग अपने प्रोटीयस में ऐड करते हैं। सो, सबसे पहले आप लोगों को इसको डाउनलोड करना होगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक को अगर आप क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर गूगल ड्राइव का ये पेज दिखेगा। तो यहाँ पर आप लोगों के सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं, यहाँ से आप इस लाइब्रेरी को डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पास ये ऑलरेडी है तो मैं इसको डाउनलोड नहीं करने वाला हूँ। तो डाउनलोड करने के बाद आप लोगों ने इस फोल्डर को ओपन करना है। इसके अंदर आप लोगों को दो फाइल्स मिलेंगी, एक आपकी डॉट I D x file होगी और दूसरी आपकी डॉट लिब फाइल होगी। तो इन दोनों फाइल्स को आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और इसको हम लोग यहाँ से कॉपी कर लेंगे और इसको आप लोग पेस्ट करेंगे अपने सी ड्राइव में जाके, अपने प्रोग्राम फाइल्स x86 वाले फोल्डर में जाके। इसके बाद आपका लैब सेंटर Electronics नाम से फोल्डर होगा, उसको आप ओपन करेंगे। नेक्स्ट आपका प्रोटीयस 7 प्रोफेशनल फोल्डर होगा, इसको खोलेंगे आप लोग। और इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर लाइब्रेरीज नाम से एक फोल्डर मिलेगा, तो इस फोल्डर को आप ओपन करेंगे और यहीं पर इन दोनों फाइल्स को हमको पेस्ट करना है। तो यहाँ पर आप लोगों को एडमिन परमिशन के लिए कुछ आ सकता है, तो इसको आप लोग यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। ओके, सो ये दोनों फाइल्स हम लोगों की यहाँ पर कॉपी हो चुकी हैं। तो इतना होने के बाद आप लोग बिना हार्डवेयर के भी Arduino को प्रोटीयस की हेल्प से सीख सकते हैं। तो देखते हैं हम लोग ये सक्सेसफुली ऐड हुआ है या नहीं। तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर अपने डेस्कटॉप में जाके अपने प्रोटीयस को ओपन करना है। तो थोड़ा सा मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ। इसके बाद आप लोगों को कंपोनेंट्स मोड में जाना है और फिर पिक फ्रॉम लाइब्रेरी में आप क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आप लोगों को डालना है ARDUINO। तो देख पाएंगे आप लोग यहाँ पर Arduino के आप लोगों के डिफरेंट बोर्ड्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो जो भी आप लोगों को यूज़ करना है उसको यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल हम लोग Arduino Uno को यूज़ करने वाले हैं, तो मैं इसको क्लिक करूँगा और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे ये इमेज आपको दिख रही है और इसको आप यहाँ से ओके प्रेस करेंगे। यहाँ पर ये अब आ चुका है। तो उसके बाद आप यहाँ से इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप इसको चाहे तो यहाँ से जूम इन करें और तो देख सकते हैं आप लोग ये हम लोगों का Arduino Uno board है और जितने भी फीचर्स मैंने आपको पिछली वीडियो में बताए थे वो सारे इसमें अवेलेबल हैं। तो इस सॉफ्टवेयर के थ्रू भी हम लोग सीखना चाहें तो सीख सकते हैं। मैं बेसिकली यहाँ पर सिमुलेशन भी करवाऊंगा और साथ में हार्डवेयर में भी हम चीज़ों को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो अगर आप लोगों के पास हार्डवेयर है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं भी है तो हम लोग यहाँ पर सिमुलेशन के थ्रू अपने Arduino को सीखेंगे। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।